Suramere majjapammadakkhana veramani sikkhapadam samadiyami. Suramere majjapammadakkhana veramani sikkhapadam samadiyami.
आज मैंने हैंड रेज किया था एक अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए।
जी जी करिए।
हम कितने महीनों से जुड़ने और जोड़ने का कार्यक्रम चला रहे हैं और बहुत तेजी से पूरे देश में, पूरी दुनिया में, गांव तक लोग जुड़ रहे हैं और आगे हम साथ में बढ़ रहे हैं। तो जब हम आगे बढ़ रहे हैं ना, तो इसके साथ बीच बीच में हम जितने भी लोग हैं हमारे साथ नए नए एक्सपीरियंसेस भी हो रहे हैं। जैसे आज किसी का फोन आया मेरे पास, आज उन्होंने कहा जी हम एक ग्रुप में जुड़े हुए हैं और वहां पे ग्रुप में कोई ये कह रहा है कि ये we the people जो है एक और संगठन है और ये अपना संगठन चला रहे हैं, ये कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं और जो ये जो लोगों को अपने ही लोगों के खिलाफ भड़का रहे हैं, अपने संगठनों के खिलाफ भड़का रहे हैं, क्या संगठनों ने कुछ नहीं करा? तो वो सज्जन जिनका मेरे पास फोन आया था, उन्होंने वो मैसेज भेजने वाले को फोन किया। उन्होंने फोन करके पूछा, भैया आप ऐसे ऐसे लिख रहे हो, क्यों लिख रहे हो आप? तो आपको पता नहीं है कि जो है आप अगर बाबा साहब की बात करते हो, आप बुद्ध की बात करते हो, तो आपको पता नहीं है कि हमारा संघ हुआ करता था और हमारे संघ की क्या ताकत है और जो है संघ से ही हम हमेशा जीत पाए और इस बार भी हमारी जो जीत होगी वो संघ से होगी। तो वो आदमी कहता है कि जी वो बात तो सारी ठीक है कि संघ जीतेगा, संघ ने जिताया है और संघ जिताएगा, लेकिन वो ये बात क्यों कहते हैं कि संगठन ने नुकसान किया? तो उससे उस आदमी ने कहा कि क्या संगठनों ने नुकसान नहीं किया? तो उसने बोला हाँ ये बात मानी जा सकती है कि संगठनों ने उतना फायदा नहीं किया, लेकिन वो ये बात क्यों कहते हैं कि जो है कोई पैसे ना दो, पैसे ना दो, उनको पैसे, कोई पैसे लेता संगठन वाला, उनको क्या दिक्कत है? तो उसको उस आदमी ने कहा कि भाई सारी लड़ाई तो चंदे धंधे की है, अगर आप चंदा धंधा बंद कर दोगे और लोगों पे काम करोगे और लोगों को इकट्ठा करने का काम करोगे तो वो जीत आसानी से मिलेगी। जिस रास्ते पे हम चलना चाहते हैं और जो काम करना चाहते हैं वो आसानी से हो जाएगा। तो उसके बड़े पेट में दर्द हुआ। उसने कहा कि आप संघ चलाओ, आप लोगों को जोड़ो, लेकिन आप लोगों को ये मत कहो कि पैसा देना बंद कर दो, पैसा देना बंद कर दो, पैसा देना बंद कर दो। तो कहने का जो मतलब है वो ये है कि ये जितने भी जो है मठाधीश हैं, मट्ठेदार हैं, दुकानदार हैं, जितने भी ये दुकान खोल के बैठे हैं ना, जिन्होंने हमारा नुकसान किया है, अब इनके पेट में दर्द होना शुरू हो गया है, क्योंकि अब लोगों ने ये बात कहनी शुरू कर दी है कि पैसा देंगे जब, साथ आओगे जब। तो इसका मतलब ये है कि सबको ये बात पता चलती जा रही है, सबको ये बात आगे बढ़ती जा रही है कि पैसे से नहीं जीत पाएंगे हम, पैसा देने से या पैसा लेने से नहीं जीत पाएंगे हम। हम जो जीतेंगे वो इकट्ठा होने से जीतेंगे, और इकट्ठा होने में तो पैसे की कोई जरूरत ही नहीं है। तो ऐसे लोग बहुत सारे आएंगे और बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा एक्सपीरियंस होगा। और अपने अगर कोई ऐसे एक्सपीरियंस है ना तो प्लीज यहाँ बताते रहें, क्योंकि ऐसे एक्सपीरियंस बताने से ना ही पता चलेगा कि कितने ऐसे लोग हैं जिन तक ये मैसेज पहुंच रहा है कि पैसे का लेने देने का जो काम है, पैसे का लेने देने का जो धंधा है, इसको बंद करना पड़ेगा। इसको बंद नहीं करेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि जुड़ने जोड़ने के लिए, साथ आने के लिए, दो रोटी साथ में बैठ के खाने के लिए रुपया की जरूरत नहीं है। रुपया सब अपनी जेब में रखें, जब रुपया की जरूरत होगी तो तब रुपए का इस्तेमाल हो जाएगा, लेकिन जुड़ने जोड़ने के लिए रुपए की जरूरत नहीं है। तो जितने भी ये पेट दर्द वाले लोग हैं, अब ये निकल निकल के बाहर आएंगे। धन्यवाद सर।
हाँ सर,
अब
साधुवाद साधुवाद।
Thank you sir Abhishek ji,
Thank you, साधुवाद।
बहुत अच्छी बात सर, बहुत बहुत साधुवाद जी।
धन्यवाद। साधुवाद।
अभी अच्छा, मंजू सिंह जी, मंजू सिंह जी।
जी जी।
जय भीम, नमो बुद्धाय सभी को।
हाँ, जय भीम।
जैसा कि अभी अभिषेक राज जी ने कहा, ये बिल्कुल सही है और मेरे पास भी इस तरह का कॉल आया था। यहाँ पर मैं नाम लेना उनका सही नहीं समझूंगी। वो bamcef से बात कर रहे थे और वो यही कह रहे थे कि जो ये संगठन की बुराई करते हैं, या जबकि हमारे यहाँ we the people के कॉन्सेप्ट में किसी भी संगठन की बुराई नहीं की जाती है, सिर्फ ये कहा जाता है कि भाई आज तक अगर अब से आगे कोई आपके पास में चंदा या पर्ची काटना है तो सिर्फ उनसे ये पूछेगा कि भाई इतने सालों से हम आपको चंदा देते आ रहे हैं, पैसे देते आ रहे हैं, आप साल में 2 बार हर 6 महीने पर्ची कटवा के जाते हैं, उस पैसे का आज तक आपने सदुपयोग क्या किया है, सिर्फ ये बता दीजिए। तो ये बात उन्हें इतनी बुरी लगती है कि भाई हमारे लिए, मतलब इसका मतलब वो लोग हमारे ग्रुप में, हमारे संघ में जो है ना जुड़े हुए हैं और वो बराबर ये सारी मीटिंग अटेंड करते हैं और सुनते हैं बाकायदा। तो उनको मतलब जो सच्ची बात है वो उनको बहुत कड़वी लगने लगी है। और ये हकीकत है कि हम जो है ना अपने समाज में जो भी ये एक कुष्ठ रोग जो जम गया है कि भाई पैसा लो, खाओ और उसे डकार जाओ। जो हमारे सिर्फ बाबा साहब को 2 दिन याद करो, एक जन्मदिन पे एक मरण दिन पे, बीच में बिल्कुल भूल जाओ जी, किसी से कोई मतलब नहीं है। कोई मर रहा है तो मरे, किसी के साथ अत्याचार हो रहा है तो होता रहे, उनको कोई मतलब नहीं होता। और ना ही वो 6 महीने से पहले कभी अपनी शक्ल भी दिखाते हैं। वो सिर्फ उनका मकसद यही है कि जनता को गुमराह करो। हमारे जो भाई है समण संघ से जुड़े हुए हैं और जो हमसे अब से पहले जो हमारे भोले भाले भाई है सारे, उनके यहाँ जाते हैं, उनको कहते हैं, समझाते हैं कि भाई आपने जो है ना बाबा साहब के नाम पे नौकरियां ले ली है, अब आप पे बैक टू सोसाइटी कीजिए, आप हमें चंदा दीजिए। अब वो लोग जो बहुत से लोग हैं वो घर बैठे रहते हैं, वो कहते हैं कि भाई हमारे बस की जाना नहीं है, चलो हम समाज के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं तो हम चंदा रसीद जो भी है उनको कटवा लेते हैं, और वो बाकायदा अच्छी खासी मोटी रकम देते हैं उन्हें।
तो वो उनको वो ले जाएंगे। और ये भी बिल्कुल सही बात है कि ऐसे ऐसे संगठन जो बने हुए हैं वो मोटे मोटे 5-5, 10-10 हजार रुपए ले लेते हैं, और जब उनका जन्मदिन होता है बाबा साहब का तो उनको बीच की चेयर दे दी जाती है, उनके लिए क्लैपिंग कर दी जाती है, और उनको ज्यादा से ज्यादा क्या करते हैं, 150 रुपए की पार्टी या दावत खिला देते हैं, और वो लोग उसी में खुश हो जाते हैं, वाह वाही करते हुए अपने घर आते हैं। बीच में उन्हें कोई मकसद नहीं, कोई उनका मतलब नहीं होता, ना उनका कोई एजेंडा होता है, ना ही उनको समाज के लिए कोई जागरूकता फैलाने की बात होती है, ना ही उनके लिए इससे तो अच्छा हो कि ये जो चंदा मांगते हैं, ये कोई आज तक इन्होंने इतना पैसा इकट्ठा किया है जिसकी कोई इंतहा नहीं है। 29 लाख संगठन बन चुके हैं, सब जानते हैं। अरे भाई, आप कम से कम भी लगाए तो सोचे, एक हमारा अकाउंटेंट कोई भाई हो तो वो खुद सोचे दिमाग से कि भाई कितना पैसा इनको आज तक हम दे चुके हैं, आखिर पैसे की कोई थाह तो होगी, कोई इनके पास रजिस्टर तो मेंटेन होगा, इन्हें कुछ मालूम तो हो कि भाई आप कितना पैसा ले चुके हैं और उस पैसे का इन्होंने आज तक क्या किया है। जो बाबा साहब ने अपने पैसे से एक भूमि खरीदी थी दिल्ली के Ambedkar भवन में, वही एक Ambedkar भवन आज हमें देखने को मिलता है। उसके अलावा या उसके अतिरिक्त कोई और इन्होंने खरीदा, कुछ जगह बनाई इन्होंने, कोई स्कूल बनाया, कोई हॉस्पिटल बनाया इन्होंने? कोई मतलब ही नहीं है। इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ हम लोगों से जो भी है किसी ना किसी बहाने से, किसी ना किसी तरीके से पैसा लेना है और कुछ नहीं है। और अगर हम जैसे कि अब हमारा संघ बहुत अच्छा काम कर रहा है, इन लोगों को अब मिर्ची लगनी शुरू हो चुकी है, ये बिल्कुल हकीकत है। ये कह रहे हैं कि हमारे जो है हम लोग लूट खसोट का काम कर रहे हैं, भाई हमको चंदा थोड़ी मांग रहे हैं, आपसे पर्ची थोड़ी कटवा रहे हैं। यहाँ तो खुल्लम खुल्ला कहा जा रहा है कि यहाँ we the people के कॉन्सेप्ट में कोई पर्ची नहीं काटी जाएगी, कोई चंदा नहीं लिया दिया जाएगा और कोई पैसा नहीं मांगा जाएगा। जब साफ साफ बात हो रही है तो फिर आप क्या फोन करके बताने की कोशिश कर रहे हो और क्यों? आप अच्छी बात करिए, समाज को जोड़ने की बात करिए, हमारे लोगों को आगे कैसे पहुंचाया जाए उसकी बात करिए। आप लोगों में कोई आईएएस ऑफिसर तक बन जाए और वो अपने बच्चों को चार को इकट्ठा करके अगर वो बच्चे पूछे तो उनको ये नहीं बताते कि उन्होंने ये ट्रेनिंग कहाँ से ली, कोचिंग कहाँ से ली, उनको आगे कैसे बढ़ाया जाए। ये we the people का कॉन्सेप्ट एक इतना अच्छा है, जहाँ कोई बच्चा अगर तैयारी करता है उसकी भी हमें जो पूरी खैर खबर रखनी होती है और उसको हमें आगे कैसे वो बढ़े उसकी भी जानकारी दी जाती है। बहल सर क्या पड़ी है उन्हें यूके से हम लोगों को ये जानकारियां देने की कि हम किस तरह से आगे बढ़े, किस तरह से इंग्लिश में हम लोग सही से बात करें। तो ये देखिए हमारे जो यहाँ डोमेस्टिक ही नहीं इंटरनेशनल लेवल पे भी हम लोगों से हमारा समाज जो है इसमें जुड़ने के लिए लालायित है और वो हमें इतनी अच्छी अच्छी जानकारियां दे रहा है। ये संघ है, इस संघ को बने रहेगा, इसको तोड़ने की कोशिश जो करेगा वो जुड़ेगा और हटेगा यहाँ से, क्योंकि उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि यहाँ से जानकारियां ले ले और अगर हमारे में कोई कमी और वो है तो भाई सामने आइए आप प्लेटफॉर्म पर, और खुला चैलेंज करती हूँ मैं आपको, जो भी कोई है ये सब भाई, तो वो सामने आइए और यहाँ
चल रहा है पानी, उधर जाके बैठ गए मैं।
खत्म होने वाली है।
खुले मंच पे बात करिए, अपने खुले मंच पर बात करिए और जो भी आपको परेशानी है या इससे ज्यादा बेटर अगर आपके पास में कोई ऑप्शन है तो वो दीजिए।
शॉर्टकट की।
आपकी बात अगर स्वीकार्य करनी लायक होगी तो वो बिल्कुल की जाएगी। यहाँ पर सारे भाई जितने भी हैं बुद्धिजीवी सब यही बात कहते हैं कि भाई अगर आपके पास कोई बेटर ऑप्शन है तो आप वो बताइए, लेकिन फोन करके आप इस तरह की बातें ना करें तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि हमें भी नहीं अच्छा लगेगा कि हम आपको किसी भी तरह से कोई अपना जो है ना इस तरह का जवाब दे जो आपको शायद पसंद ना हो। तो मैं अपनी बात को यही विराम दूंगी। जय भीम, जय संविधान। Thank you, आप सबने सुना।
हाँ, इसके बाद
मंजू बहन जी,
साधु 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 साधु।
मंजू बहन जी, आपसे एक
ये चंद्रा जी ने, हाँ ये चंद्रा जी।
जी भाई साहब जी
निवेदन है, आपसे एक निवेदन है कि अगर, हाँ जी जी मंजू बहन,
बोलिए। तिलक राज जी
जय
आपसे एक निवेदन है कि अगर ऐसे फोन आए तो उनको रिकॉर्ड कर लीजिए।
जय।
मेरे पास जो है आज से 4-5 महीने पहले राजस्थान से और कई जगह से मेरे पास दिल्ली से भी फोन आए थे, तो मैंने रिकॉर्ड कर रखे हैं वो, तो आप प्लीज उसको रिकॉर्डिंग मोड में लेकर के।
भाई साहब तब नहीं किया था और सुधीर भाई साहब को भी बताया था, तो उन्होंने कहा था कि आप मतलब उनको बोलिए और उनको जवाब अच्छा दे दिया और आगे शायद वो ना, लेकिन फिर करेंगे तो फिर उनको और बेटर जवाब देंगे हम।
जी जी जी, नहीं जवाब रिकॉर्ड करके रख लो बस। जी चलो ठीक है।
जी आप करेंगे भाई साहब, thank you.
जय भीम, नमो बुद्धाय।
पहल साहब,
जी सर।
सर आप ही
जय भीम नमो buddha, जय भीम नमो buddha टू एवरीबॉडी।
जी सर।
मुझे बड़ी खुशी है कि आज नंबर अच्छा, हमारी गैदरिंग अच्छी रही और इंटरनेशनल लोगों की भी गैदरिंग आज अच्छी थी। सॉरी मैं लेट ज्वाइन किया क्योंकि मेरी आई टेस्ट से, तो मैं इसलिए स्क्रीन भी नहीं खोल पा रहा, रीड भी नहीं कर पा रहा स्क्रीन इतनी। दो चीज़ें मैं जो अभी अभी सुनी है, वो एक तो है अभिषेक जी ने जो कहा और दूसरा जो मंजू सिंह जी ने भी कहा। मैं दोनों को ये कहना चाहूँगा कि जितना अक्यूज अब्यूज मुझे हुआ है जब से मैं ये समन संघ में जुड़ा हूँ, क्योंकि मैं बहुत से संगठनों में काम किया, बहुत से संगठनों के बीच में जाता आता रहता था, सारे हर साल में मैं 5-5 6-6 बार, कई बार तो 8-10 बार भी मैं भारत आता था और बहुत सी स्टेटों में जाकर बाबा साहब के ऊपर अपनी बात रखता था। मेरे दिमाग में हमेशा यही रहती थी कि भाई अगर मैं इनके बीच में आके खड़ा होऊंगा तो ये इनको ये एक एहसास होगा कि इस आदमी ने ना जहाँ रिजर्वेशन लेना है, ना इसके बच्चों ने कोई एजुकेशन की समस्या जहाँ है इनके पास, तो ये किस लिए आ रहा? तो इसलिए कि भाई बाबा साहब का जो मेरे ऊपर इतना बड़ा आसान है, मैं उसको थोड़ा थोड़ा जहाँ इतनी बड़ी डेथ है, मेरे ऊपर कर्ज है, उसको मैं धीरे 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 करके इसको चुका दूं। और ऑब्वियसली जितने संगठनों में मैं जाता था उनको साथ सहयोग भी करता था। जब से मैं इस समन संघ से जुड़ा हूँ तब से हर संगठन ने मुझे अक्यूज एंड अब्यूज किया कि भाई तुम गलत लोगों के बीच में चले गए हो, तुमको क्या पता है, तुम देखो हम आपकी कितनी इज्जत करते हैं, आपको कितने फूल माला किया, कितना अच्छे अच्छे मंच दिए। तो जब मैंने उनसे कहा कि भाई मैं आपके बीच में फूल माला पहनने के लिए थोड़ी आता था, ये तो आप डालते हैं, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, लेकिन मैं तो एक तब्दीली चाहता था कि जो आपके बच्चों के और आपके दिमाग में आए कि आप ब्राह्मणवाद से आजाद होकर आप बुद्ध धर्म की तरफ जरा ध्यान दे। इसीलिए मैं बार बार इस पे बात करता था। अभी मैं मंजू सिंह जी से ये बात कहूंगा कि किसी का भी टेलीफोन रिकॉर्ड करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं नहीं चाहता कि आप अपनी अच्छा समय और अच्छी बुद्धि जो है उसको इन घटिया लोगों के बीच में व्यर्थ करें। आप अपनी इंटेलिजेंसी संभाल के रखो। कुत्तों का काम होता है भौंकना, ये जरूरी नहीं कि हम ठहर के हर हर रुक रुक के हर कुत्ते के ऊपर पत्थर मारें, ये जरूरी नहीं है। हमें ऐसा नहीं करना है। हमें अपने आप को अच्छा बनाते जाना है, अपने आप को ऊपर उठाते जाना है, अपने संघ को आगे बढ़ाते जाना है। तो मैं आपसे ये आग्रह करता हूँ, प्लीज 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 उनके साथ उलझिए मत। जो बोलता है उसको बोलता रहने दीजिए। जितना उनको इग्नोर करोगी उतना ही आपकी बुद्धि अच्छी रहेगी। <laughs> इसलिए और दूसरा ये है कि भाई एक चीज हम आप पता नहीं मुझे बार बार ये लोग क्यों पूछते हैं। मैंने जब पहली बार ही समन संघ के पहली बार ही कॉन्सेप्ट को जब ये चालू भी नहीं हुआ था, सुधीर राज जी से सुना था, मैं तभी से ही कन्विंस हो गया था कि यही एक रास्ता है। इसलिए सारे मैं संगठनों में ऐसा नहीं मैं संगठनों, किसी संगठन की निंदा नहीं करता, वो अपना काम अपने ढंग से कर रहे हैं, लेकिन हर संगठन जो बनता है उसका एक ऑब्जेक्टिव होता है, उसका एक गोल होता है कि आज से एक साल बाद मैं जहां पहुंचूंगा, उसके दूसरे साल मैं जहां पहुंचूंगा, उसके तीसरे साल मैं जहां। अब जिनको 30 साल हो गए और जब मैं 30 साल का उनका देखता हूं कि संगठन का कि क्या उभार है, क्या अचीव किया, तो फंक्शनों के बजाय मुझे कुछ भी नजर नहीं आता उनमें। मैं उनकी निंदा नहीं करता, वो अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहे हैं, बहुत प्रयास कर रहे हैं। मैंने bamcef के संगठन से, मूल निवासी संघ के संगठन से और आवाजका के संगठन से, बहुत से संगठन हैं ऐसे जिनमें मैंने बहुत बहुत उनसे कुछ सीखा, क्योंकि मुझे पढ़ने का समय बहुत कम मिलता था बिजनेस में होने की वजह से। लेकिन जब मैं उनका <clears throat> मूल्यांकन करता हूँ कि भाई 10 साल में वो कहाँ से कहाँ गए, तो मुझे लगता है कि भाई जिस स्पीड से वो चल रहे हैं, जिस आइडिया को वो लेके चल रहे हैं, जो फंक्शन वो कर रहे हैं, इस साल तो हमें सदियां लग जाएंगी और इतना समय हमारे पास नहीं है। और दूसरी तरफ ब्राह्मण ने दिन ब दिन अपने आप को यूनाइटेड, हम बात तो करते हैं कि भाई हम 85% है, वो 15% है, Kanshiram जी भी बहुत बड़े पैमाने पे कहा करते थे, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि वो 15% एक ही डायरेक्शन में काम कर रहे हैं, एक ही ऑब्जेक्टिव को लेके काम कर रहे हैं और एक ही उनका गोल है जिसको वो अचीव कर रहे हैं। और जब से उनका संगठन बना है तब से वो इसकी तरफ चलते आ रहे हैं और आज वो इसके ऊपर हावी हो गए हैं। लेकिन हम 1950 में हमें अधिकार मिले, सारे संविधान मिला, हर अधिकार वो मिला जो संविधान ने जो दे सकता था संविधान हमें, लेकिन वो संविधान ने हमें अधिकार दिए, हम किसी मूवमेंट से निकल के नहीं आए। अगर हम जैसे ब्लैक लाइव्स मैटर है या साउथ अफ्रीका की मूवमेंट है, हम मूवमेंट से निकल के आते, मरते कटते और बहुत सी तकलीफें झेलते, तो हम संविधान की कदर करते कि ये वो पवित्र किताब है जिसने हमें हर एक चीज दी है। लेकिन हम इसलिए नहीं करते क्योंकि हमें फोकट में मिल गई, हर चीज हमें फोकट मिल गई। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं पंजाब से हूं, मेरी माँ ने ना कोई चिट्ठी लिखी बाबा साहब को, ना कोई आग्रह किया, ना कोई उनको जाकर मिले कभी कि भाई हे Ambedkar जी, आप इतने बड़े विद्वान हो गए हो, आप इतना बड़ा पढ़ लिख कर महान हो गए हो, मेरे बेटे के लिए भी कुछ कर देना। लेकिन बाबा साहब ने सारा कुछ जो दे सकता था मुझे, जो अपने बच्चों को भी नहीं उसने दिया, वो मुझे दिया। इसलिए मैं समझ करके ये कि मेरे ऊपर बाबा साहब का इतना कर्ज है, मेरी 3 पीढ़ियों में इतनी बड़ी तब्दीली आ गई है जो मैं अंदाजा नहीं लगा सकता, किसी को बता नहीं सकता। इसलिए मैं अपने समझता था कि भाई मैं संगठनों में भी जाऊंगा, जो भी लोग मिलेंगे मैं उनको बताऊंगा कि मेरे ऊपर बाबा साहब का कैसे प्रभाव हुआ, कैसे असर हुआ है, क्यों मैं जहां आपके बीच में आता हूं। तो लेकिन उसका मुझे ये बड़ा एक दुख होता है इस चीज का कि हर संगठन ने जिस दिन तो मैं उनके साथ था उस दिन तो मेरी बहुत बल्ले बल्ले बाबा बाबा करी, लेकिन जब मैं दूसरी तरफ जाकर पूछा भी पिछली बार आपकी संस्था में इतने लोग थे तो आज इतने क्यों रह गए हैं, जहाँ आपने एक साल में मान लो 400 से 500 लोग, 100 लोग कहाँ, इस रफ्तार से हम कैसे आगे बढ़ेंगे? तो कोई जवाब देने को नहीं तैयार। उनका एक ही मकसद रहता था कि आप आए हैं, आप अपना भाषण दो, अगर कुछ चंदा है तो हमें दे जाओ, वरना जाओ। आज जब वो चंदा बंद होता उनको दिखाई दे रहा है तो तरह तरह के एक्यूज एंड अब्यूज मुझे कर रहे हैं, लेकिन मैं उनकी तरफ नहीं ध्यान दे रहा। क्यों कि अगर मैं उनकी बातों में उलझ गया तो ये समण संघ के साथ जो आज मुझे यहाँ से ग्रहण हो रहा है, जहाँ मैं इसमें जो कंट्रीब्यूट कर पा रहा हूँ, अगर मैं इसमें दूसरों के साथ उलझ के रह जाऊंगा तो इसमें नहीं कर पाऊंगा। आज मुझे श्योरली और श्योरली दिखाई दे रहा है कि अगर कोई संगठन बिना कोई पैसा लिए करोड़ों लोगों के बीच मेरी आवाज पहुंचा सकता है, करोड़ों लोगों को मेरा संकल्प समझा सकता है, कंसेप्ट समझा सकता है, तो वो सिर्फ एंड सिर्फ यही समण संघ है। याद रखो, भगवान बुद्ध ने अपना जब काम चालू किया था तब 5 भिक्षु लिए थे, और बाबा साहब Ambedkar ने जब अपना काम चालू किया था तो बाबा साहब के पास तो 5 भी नहीं थे। बाबा साहब मूक नायक जब पेपर निकालते हैं खुद उसमें लिखा करते थे, खुद ही जाकर मोहल्लों में वो पेपर समझाया करते थे, पढ़ के सुनाया करते थे। तो हम ऐसे लोगों की संतान हैं जिन्होंने बहुत बहुत बड़े काम किए हैं और बहुत बहुत हम्बल उनकी बिगिनिंग है। आप ज्योतिराव फूले को लीजिए, महात्मा अपने माँ सावित्री फूले को देखिए, उनसे हमें सीख कर ये निराश नहीं होना है। <laughs> गलत लोग हमारे बीच में आएंगे जहां भेजे जाएंगे। दो चीजें हैं, एक तो वो अपनी मर्जी से लोग कुछ आते हैं, कुछ लोग ट्रेंड करके भेजे जाते हैं हमें डिस्टर्ब करने के लिए। इन सभी चीजों की हमें कोई परवाह नहीं करनी है, हमें सिर्फ अपने कारवां को पूरी रफ्तार से, पूरी सोच विचार से, क्योंकि लड़ने के लिए सिर्फ तलवार ही जरूरी नहीं है, बाबा कलम भी बहुत जरूरी है। जो कोई लिख सकता है बढ़िया से बढ़िया लिखो, जो कोई पढ़ सकता है बढ़िया से बढ़िया पढ़ो, क्योंकि बाबा साहब Ambedkar ने एक कलम उठाई और उस कलम ने मूली गाजर की तरह हर देवी देवता को, हर समानता को काट के ना हमें आजाद कर दिया। तो उससे कुछ तो सीख कर आगे बढ़े। मैं ज्यादा ना कहते हुए तो लेट हो रहा है, आप लोगों की तो रोज की ये आदत बनती जा रही है कि गुड मॉर्निंग करके ही आपको ये मीटिंग खत्म करनी है, तो इसलिए आपके साथ मुझे आकर बहुत खुशी होती है, मुझे बहुत ऊर्जा मिलती है। और मुझे लगता है कि बाबा साहब और भगवान बुद्ध की ये ब्लेसिंग है कि उसने मुझे कहा कि भाई तुझे अभी 5-4 साल और लगाने हैं तो इसी संगठन में लगा दो, तो मैं आपके साथ ही लगा रहा हूँ। इन्हीं बातों के साथ जय भीम, नमो buddha.
बहुत बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद
Thank you,
साधु साधु
आपका,
साधुवाद सर।
साधु साधु।
आपने बहुत
बहुत बहुत
साधुवाद sir.
अच्छा मार्गदर्शन किया
साधुवाद बहन सर।
आज कोशिश करते हैं सर गुड नाइट में रह जाएं।
है।
<laughs>
Good night, good night, good night.
नहीं, अगर आप चाहते हैं तो हम खींच लेते हैं इसको गुड मॉर्निंग तक भी <laughs> लेकिन मैं चाहूंगा मैं
<laughs> नहीं, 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 हर रोज
आने दिया जाए, प्रतिदिन का है सर।
कल कल।
बहन सर जो ये जितने संगठन है इनको हमें थोड़ा बहुत तो देखो निंदा कहें या जो भी इनके जो है ना चुटकी भरना जो कहते हैं ना, कुछ तो करना पड़ेगा ना, नहीं तो ये तो करे जा रहे हैं ना नुकसान।
आज
तो थोड़ा सा तो इनको झिड़की मारना या कुछ न कुछ करते रहना पड़ेगा हमें।
देखिए, तुम देखना ये इलेक्शन निकल जाएगी ना, मैं आपको प्रेडिक्ट करता हूँ, ये इलेक्शन निकल जाएगी ना तो जैसे वो बरसात के बाद मेंढक डिसअपियर हो जाते हैं ना, ऐसे डिसअपियर हो जाएंगे और एक ही रास्ता बचेगा, वो है हमारे संघ का। इसके आने की बजाय उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। आप थोड़ा सा सब्र रख के चलें।
हाँ सर आइए, शिव मंगल सिंह सर आइए, सर आइए, आइए आइए सर।
जी सर, thank यू, धन्यवाद। सभी इस प्लेटफॉर्म पर जुड़े साथियों को एक बार फिर जय भीम, नमो बुद्धाय।
जय भीम सर।
आज का कॉन्सेप्ट सर का सुने तो कॉन्सेप्ट ही इतना बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, इससे हमको प्रतिदिन सीखने को मिलता है। और सीखने के साथ में जो हम रिफ्रेशर बोलते हैं ना, हम लोगों का प्रतिदिन रिफ्रेशर होता है। और
जी।
संघ का जो महत्व है, एक तो ताकत और एक तो महत्व। तो संघ की एक तो मुझे दो लाइन की एक तो बहुत सी 2 मिनट लगेगा, एक तो छोटी सी कहानी याद आती है, तो संघ की शक्ति बताता है।
एक शिकारी जाता है शिकार करने के लिए, वो जाल लगा देता है और उसमें बहुत सारे कबूतर जो है फंस जाते हैं। और कबूतर फिर आपस में मंत्रणा करते सोचते हैं कि इससे तो हमें बहलिया मुझे मार देगा। फिर सारे कबूतर एक साथ ताकत लगा करके उस जाल को उड़ा ले जाते हैं। और उनका एक मित्र जो है चूहा होता है, उसके पास जाके और कहते हैं मेरा ये जाल काट। तो हमारे पास जो समाज का ये जाल है, इस जाल को काटने के लिए और उस जाल से निकलने के लिए जो बी the people और समण संघ है, ये बहुत ही हमारे जो है संकटों को, हमारे समस्याओं को उससे निकालने में बहुत ही सार्थक सिद्ध होगा। लेकिन जब तक हम सब क्वेश्चन उठाने के पहले सारा जितना कॉन्सेप्ट समझें और उसी समझ में ही हमारे कर्तव्यों का निर्वहन दिखता है, हमको बिना किसी संकोच के लोगों को जोड़ने में लग जाना है। और जब तक हम अपने अंदर ही इसके लिए क्या करना है, कैसे करना है नहीं सोच पैदा करेंगे, तब तक जैसा कि कॉन्सेप्ट में बता दिया गया है, न इसका कोई लीडर है, न इसका कोई अगुआ है, न कुछ है। तो जब हमें ही करना है तो अपने अंदर ही वो सोच पैदा करनी है। मुझे आशा है, विश्वास है कि सभी साथी बी the people के कॉन्सेप्ट को समझ करके और बिल्कुल जो है उसी क्षण से काम करना प्रारंभ कर देते। मैं प्रायः मुझे अभी मुश्किल से 8 दिन हुआ है और पहले दिन ही कॉन्सेप्ट में ही समझ में आने के बाद में मैंने अपने स्तर से जो प्रयास है प्रारंभ कर दिए हैं और संभवतः मुझे लगता है धीरे धीरे वो जो है रंग लाएगा।
जी सर।
मैं इसी भावना के साथ, इसी आशा के साथ कि हमारे जितने साथी हैं अपने स्तर से काम कर रहे हैं और जिनके अंदर क्वेश्चन होता है कि इसका कार्य क्या है, संघ करेगा क्या, उन्हें अपने अंदर सोचना है, स्वयं से अपने अंदर इच्छा शक्ति जागृत करनी है और समाज संघ के जो है कॉन्सेप्ट को समझ करके अपने कार्य में लग जाना है। धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय।
Thank you sir, thank you. बहुत बहुत साधुवाद, बहुत अच्छा उदाहरण देकर आपने समझाया और आप जोड़ने का काम भी निरंतर कर रहे हैं, आपको बार बार साधुवाद।
Thank you Shivmangal जी, साधुवाद आपको। हाँ, बढ़िया, अच्छा कर रहे हैं आप।
आज भी आपने बहुत सारे लोग जोड़े हैं, ग्रुप में भी आपने बहुत सारे लोग जोड़े हैं, आपको बहुत बहुत साधुवाद सर जी, thank you.
जी सर, जी सर, जी धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय साहब।
जय नमो सर।
तो मतलब आज, लेकिन 8 महीनों बाद मुझे एक चीज समझ में आ गई है कि हमसे पहले लोग पूछते थे कि जुड़ के और जोड़ के क्या करोगे। आप सबसे भी पूछते होंगे, मुझसे भी लोग पूछते थे जुड़ के करोगे क्या, लेकिन आज मुझे ये समझ में आ गया कि जोड़ना कितना मुश्किल काम है, और यही सबसे मुश्किल काम है जो आज तक हुआ ही नहीं। और अब हम कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे वही रुकेगा जो काम करेगा, और जब हम कर रहे हैं तब हमें पता चल रहा है कि ये एक्चुअल में कितना मुश्किल काम है जोड़ना, और नहीं जुड़ पा रहे हैं लोग। लेकिन फिर भी चाहे कम स्पीड से ही हो रहा है अभी, लेकिन जितने भी लोग जुड़ पा रहे हैं वो बहुत अच्छा है।
दबे पैरों से उजाला आ रहा है, फिर कथाओं को खंगाला जा रहा है।
रहा है जा रहा।
दबे पैरों से उजाला आ रहा है, फिर कथाओं को खंगाला जा रहा है। धुंध से सहरा निकलता दिख रहा है, धुंध से सहरा निकलता दिख रहा है। कौन क्षितिजों पर सवेरा लिख रहा है, कौन क्षितिजों पर सवेरा लिख रहा है। चुप्पियां हैं जुबां बन कर फूटने को, चुप्पियां हैं जुबां बन कर फूटने को। दिलों में गुस्सा उबाला जा रहा है, दिलों में गुस्सा उबाला जा रहा है। दबे पैरों से उजाला आ रहा है, फिर कथाओं को खंगाला जा रहा है। स्थगित है गति और समय का रथ रुका है, स्थगित है गति और समय का रथ रुका है। कह रहा मन बहुत नाटक हो चुका है, कह रहा मन बहुत नाटक हो चुका है। प्रश्नों का उत्तर कठिन है इसलिए भी, प्रश्नों का उत्तर कठिन है इसलिए भी, प्रश्न सौ सौ बार टाला जा रहा है, प्रश्न सौ सौ बार टाला जा रहा है। दबे पैरों से उजाला आ रहा है, फिर कथाओं को खंगाला जा रहा है। सेंध गहरी नींद में भी लग गई है, सेंध गहरी नींद में भी लग गई है।
सीझती सी रात काली ढल रही है, सीझती सी रात काली ढल रही है। जो लोग आज भी मनुवाद में चूर हैं और भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, ये उन्हीं के लिए है आखिरी लाइन। जो नशे में धुत है उनकी कहे क्या, जो नशे में धुत है उनकी कहे क्या, होश वालों को संभाला जा
उनकी कहें क्या
जा
रहा
जा रहा
रहा
है,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
है,
होश वालों को संभाला
होश वालों को भी
संभाला
जा रहा है, दबे
जा रहा है, दबे
दबे
पैरों से
पैरों
पैरों से उजाला आ रहा
उजाला आ रहा है, फिर कथाओं को खंगाला
है,
संभाला
जा रहा है, दबे पैरों से उजाला आ रहा है, फिर कथाओं को खंगाला जा रहा है।
जा रहा है, रहा है, जा रहा।
जय भीम, नमो बुद्धाय।
जय भीम, नमो बुद्धाय,
बहुत बहुत साधुवाद आप
बहुत
खूब बहुत
साधु
बहुत
खूब सोनू जी,
साधु।
मुझे मौका
बहुत बहुत बढ़िया,
बहुत अच्छा सुनाया, बहुत
देने के लिए और
बहुत बहुत
बहुत बहुत
सुनने के लिए।
बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
साधुवाद।
Such a very beautiful voice, Sonu ji.
सुन सुन सुन, हाँ सोनू जी,
आपको भी साधु।
हाँ जी सर।
वाकई बहुत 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 सुंदर, बहुत सुंदर प्रस्तुति।
सोनू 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 जी, मुझे ऐसे लग रहा है कि दो चार बार आपने इस समन संघ में इस गीत को दोबारा बार बार सुनाया तो ये समन संघ का एंथम बन जाएगा।
जी सर। जी
<laughs> बिल्कुल।
जी सर, बन जाना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि मुझे लगता भी यही है
<laughs>
ये तो कब से
Right, sir, right.
बिल्कुल इस कॉन्सेप्ट के ऊपर,
गा रहे हैं सर,
क्योंकि इसमें
बिल्कुल इस कॉन्सेप्ट के ऊपर ये मतलब ऐसा लगता है बिल्कुल फिट बैठता है।
बिल्कुल वही मैं कह रहा हूँ कि इसमें,
ये पिछले 8 महीनों से सुन रहे हैं सर हम,
हाँ, तो अब तो धीरे धीरे हमें याद ही होता जा रहा है कि एक दिन मुझे लग रहा है कि सारा संघ ही आपके साथ गाएगा जी गाना।
8 महीनों से सुन रहे हैं ये गाना।
बिल्कुल,
जी सर बिल्कुल, ऐसा होना भी चाहिए, सब पूरा संघ एक साथ गाएंगे किसी मतलब फिजिकल मीटिंग में।
जी जी
<laughs>
<laughs> जी बिल्कुल बिल्कुल, नहीं बहुत बढ़िया है, इसकी वर्डिंग मुझे बहुत प्यारी लगती है। अगर ऐसे 5-10 गीत आप अच्छे बना लो और तो मैं आपको
जी मैं कोशिश कर रही हूँ सर, मैं कोशिश कर रही हूँ।
आपकी एक जो DVD ना बनवा कर सारे समन संघ को बांटूंगा, चाहे कितना भी खर्च, चाहे
अरे वाह,
जी जी
कितना भी खर्च।
साधु साधु।
साधु।
चाहे कितना भी खर्चा आ जाए।
Thank you sir, thank you.
बहन जी को और रिक्वेस्ट है कि आपके।
आवाज भी अच्छी है।
जी चंद्र प्रकाश जी बोलिए।
हाँ जी, मुझे आज मैं पहली बार जुड़ा हूँ और जुड़कर मुझे काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है। पहले तो मुझे लग रहा था कि रात के 12 बजे मैं क्या सुनूंगा और वर्कलोड होने के बाद नींद आती है बहुत ज़्यादा, लेकिन सुनने के बाद एक अलग से एनर्जी का एहसास हो रहा है और लग रहा है कि एक हमारा भी समाज है और हमारे लोग भी हैं जो जुड़े हुए हैं।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam गच्छामि।
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu.